आज बनाते हैं मूली के पराठे। तो सबसे पहले मूली को कस लेंगे और इसमें नमक डाल के एक घंटे के लिए रख देंगे और इसे दबा दबा के इसका पानी निकाल देंगे। मूली में नमक डालने से इसका पानी पूरा निकल जाता है और फिर इसके बाद में इसमें बारीक बारीक कटे हुए इसके मूली के पत्ते डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और इसमें कटी हुई हरी मिर्चें डाल देंगे, कुटा हुआ धनिया डाल देंगे और इसमें एक चम्मच सौंफ डाल देंगे, आधी चम्मच इसमें मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधी चम्मच इसमें अजवाइन डाल देंगे और आधी चम्मच इसमें सौंठ पाउडर डाल देंगे। अजवाइन सौंठ डालने से मूली बिल्कुल ख़राब नहीं करती पेट के लिए और इसमें हींग डाल देंगे और दोनों को सबको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में इसमें दो चम्मच बेसन डाल देंगे और बेसन डालने के बाद में इसमें अमचूर डाल देंगे एक चम्मच भर के और फिर इसके बाद में इसमें नमक। नमक इसमें थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि पहले भी इसमें नमक डल चुका है और फिर इनको सबको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में जो नॉर्मल आटा रोटी का लगाते हैं वो रोटी का लगा लेंगे आटा और इसमें एक लोई लेके और इसको मसाले को डाल के और इसको अच्छा सा बेल लेंगे। बेलने के बाद में एक तवा लेंगे और इस तवे पे इसको डाल देंगे। पराठा डालने के बाद में इसको आप या तो घी से या तेल से, मैं तो इसको तेल से ही सेक रही हूँ, तेल से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और इसको धीमी धीमे आंच में इसको सेक लेंगे दबा दबा के और फिर इसे धनिया की चटनी और दही और अचार के साथ सर्व करो, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और बहुत ही जल्दी पराठे बन जाते हैं। एक बार ज़रूर बनाना, कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर।